So hello guys, welcome back to the channel. मेरा नाम है Harsh, स्वागत है आप सभी का the car show में, जहां हम करते हैं automobile इंडस्ट्री से रिलेटेड हर एक अपडेट जो कि पिछले एक हफ्ते में हुए हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं कार्स में तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए और वीडियो को शुरू करते हैं तुरंत। तो दोस्तों, पहली खबर निकल के आती है एम जी मोटर इंडिया की तरफ से, जिसने प्लान कर लिया है एम जी हेक्टर प्लस को जून में लॉन्च करने के लिए। अगर बात कर ले कॉन्फ़िगरेशन की तो ये एक सिक्स सीटर कॉन्फ़िगरेशन होगी रेगुलर एम जी हेक्टर के। इंडिया में थर्ड प्रोडक्ट होने वाली है एम जी की और इस कार को शोकेस किया गया था ऑटो एक्सपो ट्वेंटी ट्वेंटी में। अब बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स की, तो उसमें है एक नया L E D D R L, नया क्रोम ग्रिल, नए बम्पर्स के साथ कार आने वाली है जिसमें नए फॉग लैम्प्स होंगे, कुछ क्रोम एलिमेंट के साथ में रिफ्रेश टेल लाइट मिलेगी और ये कार चालीस एम एम लॉन्गर होने वाली है रेगुलर एम जी हेक्टर से। अब बात कर लेते हैं पावर ट्रेन के बारे में, तो power train regular M G Hector के जैसा ही रहने वाला है हेक्टर प्लस में, जिसमें कि same one point five litre petrol engine, two litre का डीजल इंजन और एक six speed manual transmission standard रहने वाला है। चाइनीज़ ऑटोमेकर गीली प्लान कर रहा है एक सैटेलाइट लॉन्च करने का जो कि फुल्ली डेडिकेटेड होगा ऑटोनॉमस टेक्नोलॉजी के लिए। अब बात कर लें अगर गीली के बारे में, तो गीली पेरेंट ब्रांड है वोल्वो और लोटस कंपनी का, और ये जो सैटेलाइट होने वाला है ये इस साल के एंड तक लॉन्च कर दिया जाएगा और ये सैटेलाइट हेल्प करेगा ऑटोनॉमस कार्स के नंबर्स को इंक्रीज़ करने में। तो I hope कि ये सैटेलाइट हेल्पफुल रहे हमारे ऑटोनॉमस इंडस्ट्री के लिए। और अगर आपने हमारा Autonomous car वाला वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसका। तो दोस्तों, अगली खबर निकल के आ रही है मारुति सुजुकी इंडिया की तरफ से। मारुति सुजुकी ने स्विफ्ट का जो डीजल वेरिएंट है उसको डिसकंटिन्यू कर दिया है और जैसा कि डीजल को डिसकंटिन्यू कर दिया है तो स्विफ्ट स्विफ्ट अब केवल पेट्रोल इंजन में आती है। पुरानी जो डीजल इंजन था वो वन पॉइंट थ्री लीटर का फोर सिलेंडर इंजन था जो कि चौहत्तर बी एच पी पावर और एक सौ उन्नीस newton metres of torque produce करता। जो डीजल वेरिएंट था वो छः ट्रिम में अवेलेबल था और अभी आने वाला जो पेट्रोल मॉडल है वो one point two litre petrol engine के साथ आता है जो कि नवासी बी एच पी पावर और एक सौ तेरह newton metres of torque produce करता है। B M W India ने इम्प्लीमेंट किया है कुछ important measures to fight corona virus pandemic. अब बात कर लें पहले बात की तो वो है कि B M W ने एक आइसोलेशन वार्ड प्रिपेयर करने में मदद की है एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, जो कि B M W के प्लांट के पास में ही है। B M W ने प्रोवाइड किया है personal protective equipment for the front line medical personnel और B M W ने थ्री करोड़ का डोनेशन प्लेज किया है to fight the corona virus pandemic. अब बात कर लेते हैं Hyundai की। Hyundai ने लॉन्च कर दिया है Grand i ten nios का C N G variant, जिसके प्राइसेस स्टार्ट होते हैं six point six three lakhs से और top model seven point one six lakhs तक का। अगर एक क्विक कंपैरिजन कर लें पेट्रोल इंजन के साथ, तो पेट्रोल और सी एन जी में जो डिफरेंस है उसमें C N G seventy three thousand ज़्यादा कॉस्ट करता है as compare to petrol engine. अगर बात कर लें फीचर्स की, तो फीचर्स एज सच कुछ चेंजेस नहीं होने वाले हैं as compare to petrol engine. और ये थी बात Hyundai की। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हीरो मोटोकॉर्प की। हीरो मोटोकॉर्प ने डोनेट किया है sixty bikes to fight corona virus crisis. ये एक थ्री व्हील बाइक एम्बुलेंस का कॉन्सेप्ट है जो कि Hero Xtreme two hundred R पे बेस्ड होगा। अब बात करते हैं कुछ और रिलीफ फंड जो कि हीरो मोटोकॉर्प ने डोनेट किए हैं। तो हीरो मोटोकॉर्प ने इसके पहले ही हंड्रेड करोड़ का डोनेशन कर दिया था। और अब बात कर लेते हैं Hyundai, Mercedes, Audi और Volkswagen जैसी कंपनियों ने अपने लोगों का हेल्प लिया है ताकि वो कोरोना वायरस पैंडेमिक में अवेयरनेस फैला सकें, जो कि होने वाला है अपने लोगों को थोड़ा सा ऑल्टर करके, जहां पे आप देख पा रहे होंगे कि कुछ कुछ चेंजेस किए गए हैं और सोशल डिस्टेंसिंग को प्रमोट करने का बेसिकली कदम उठाया गया है। तो ये थी खबर आज के the car show की। तो दोस्तों ये थे कुछ इस हफ्ते के ऑटो अपडेट्स। I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आया हो तो वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आपको, क्या इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है और क्या सजेशन आपका होगा, ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आपको Autonomous car वाला वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप तुरंत जाके उस लिंक पे क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था इस हफ्ते का the auto show, the car show. तब तक के लिए मिलते हैं, अपने घरों में रहें, स्टे होम स्टे सेफ।